हेलो स्टूडेंट आज की इस नई वीडियो में हम ये जानेंगे कि काल माक्स जी के अतरिक्त मूले का क्या सिद्धान्त है जिसे हम अधिशेश मूले का सिद्धान्त भी कहते हैं तो आज हम इस पूरी वीडियो में सर प्लस वेल्यू ठियोरी ओफ काल माक्स के बारे में बात करने वाले जब कभी भी हम काल माक्स के अतरिक्त मूले के सिद्धान्त या फिर अधिशेश मूले के सिद्धान्त के बारे में बात करते हैं तो हमें सबसे पहले काल माक्स के राजनितिक दर्शन का ज्ञान होना बहुत जरूरी है चूंकि काल माक्स की ये पूरी की पूरी विचारदारा उनके विचारों पर ही अधारित है. यानि अगर आप लोगों ने काल माक्स के विचारों को अच्छे से समझ लिया कि क्या उनके राजनितिक विचार थे तो आप बिलकुल आसानी से उनके अतरिक्त मूले का सिद्धान जिसे अधी शेष मूले या अंग्रेजी में सर प्लस वैल्यू थियोरी भी का जाता है. तो सबसे पहली बात आपको ये ध्यान रखनी है कि काल माक्स जी अपने अतरिक्त मूले या दिशेष मूले के परतिपादक थे इन्होंने इस बात का चित्रन ददास कैपिटल किसके अंदर ददास कैपिटल में पर्णन किया है ये बुक का नाम है आपको ये याद रखना ह और साथी साथ आपको ये भी याद रखना है काल माक्स जी ने इस पूरे के पूरे से धान्त के थुरू ये तरशाना चाहा है ये तरशाने का प्रियास किया है कि किस प्रकार से पूंजी पती समाज में कहां पर पूंजी पती समाज में पूंजी पती शर्मिकों का शोशन क चीजाती है उससे मिलने वाली इंकम को एकमात रूप से एकत्रित कर लेते हैं उनमें उनको कोई परिश्रम देखने को नहीं मिलता यानि चो मालिक है उसका कोई उसमें इतना ज़ादा खास एहम रोल नहीं होता। उसस्तू के उत्पादन में और ना ही उसस्तू की कीमत में बट फिर भी वो क्या करता है एक वस्तू की अधिकतर चीजें वैल्यू वो अपने पास में ही रख लेता है तो यही काल मांक्स का सर प्लस वैल्यू का सिद्दांत है incr स्लाइड में हम यही बात करेंगे चलते हम अपनी अगली स्लाइड के उपर जिसके अंदर हमने और भी बाते कहीं हैं तो काल मांक्स दोरह वडनित या फिर अधिशेस मुले के सिध्दान्त के बारे में बताइए यह आपको इसके अंग्रेजी भी याद रखनी है दूसरी बात आपको काल मांक्स के इस अत्रिक्त मुले के सिध्दान्त को समझने से पहले मूले के स recipe को समझना ओगा मूले का सरूप का मत पैदा करने के दो अधार होते हैं यानि दो अधार पर ही किसी वस्तू की कीमत तै की जाती है सबसे पहला अधार उपियोगिता की अधार पर सबसे पहला अधार उपियोगिता की अधार पर और नम्मर दो अधार विन्यमे के अधार पर तो इस लाइड में हमने यह बात करी कि कोई भी वस्तू है, उसको के साइब से कीमत उसकी तैय की जाती है, कीमत तै की नहीं जाती है, अगली स्लाइड पर चलते हैं, तो हम एक करके दोनों के बारे में बात करेंगे, सबसे पहले उप्योगिता मूल, यानि कैसे कोई वस्तू ह तो और आ व्यूजक करते हो तो वह उसका यूज उपयोगी है उटिलिटी है उसकी तो इसके अधार पे ईनों क्या वर्णन करने का प्रियास करेंगाने हैं उन्होंने कि उपयोगता मूलख Tiger के इक व्यक्ति है, दो तरीके के दो काम उगले, एक तो अपनी आवशक्ताओं पूरती के लिए इस्तमाल करता है वस्तु को और कई बार हम वस्तु को अपनी इक्चा की पूरती के लिए इस्तमाल करते हैं, तो कालमाग जी का कहना है कि मनुस्य की इक्चा को पूरी करना, जो वस्त तो मनुस्य की एक्षाय पूरी करती है वो उसके लिए उपयोगी होती है ऐसे फॉर एक्जामपल अगर मुझे प्यास लगी है तो मेरे लिए पानी बहुत ज्यादा उपयोगी है लेकिन अगर मुझे प्यास नहीं लगी है तो मेरे लिए पानी क्या है एक वियर्थ चीज है एक ऐसी चीद जिसका मेरे लिए कोई यूज नहीं है, फिलाल के लिए आप ये समझना, अगर आप लोगों को भूक लगी है, तो इस दगाप पर आपके लिए रोटी की वैल्लिव है, ना कि अगर आपको भूक ना लगी हो, तो उस रोटी की आपके लिए कोई वैल्लिव नहीं है, तो कालमाक्स जी का कहना था, कि बही जो व्यक्ति है, वो अपने एक्छाओं को पूरी करता है, और साथ इसाथ जो व्यक्ति की एक्छा होती है, वो व्यक्ति के लिए उपियोगी होती है, आपकी अगर किसी कारे में इच्छा नहीं है आपका अगर कोई एक्जाम को लेकर माइंड सेट नहीं है तो आपके लिए एक्जाम भी वियरत है कोई उसका कोई फायदा नहीं है आप नौकरी की त्यारी इसलिए कर रहे हो क्यूंकि आप अपने जीवन में आगे सफल होना चा मूल्यवान और मैतो है यानि आपकी जो इक्षा है जो चीजा आप चाहते हो तो वो आपके लिए बहुत ही मूल्यवान हो जाती है उस समय और आपके लिए बहुत इंपोरटन्ट भी हो जाती है जो वस्तू हैं उसकी इक्षाओं को पूरा नहीं करती यहनि अगर आपको जिस चीज़ की भी ज़रूत है अगर वो आपके आउशक्ताओं को पूरा नहीं करता तो उस वस्तु का कोई उपयोग नहीं है जो मैंने कि आपको अभी बताया साथी साथ आपको यह रखना है कि जैसे अत्य अधिक भूके व्यक्ति के लिए बोजन उपयोगी है लेकिन भर पेट बोजन कर्चोए व्यक्ति के लिए उपयोगी नहीं है जो मैंने आपको एक्जामपल बताया तो इस स्लाइड में आपने यह जाना हम चलते हैं अगली स्ला चेंज वैल्यू जिसे हम बोलते हैं इसके बारे में हम डीप से पढ़ेंगे माक्स जी का कहना था कि मूले का दूसरा आधार विन में है यहनि कोई भी वस्तू अगर आप ले रहे हो तो अगर आप मार्केट में उसके बदले जरू कुछ नकुछ देते हो आप गोल्ड देत आपको यह भी याद रखना है जिसके अधार पे किसी वस्तू को दूसरे वस्तू के बदले में दिया जाता है जैसा कि मैंने आपको बताया जैसे यह मैंने आपके लिए तोड़ा सा डार्क भी किया इसको ध्यान रखना है जैसे किसी किसान के पास में अनाज अधिक है लेक लेकिन इसमें प्रॉब्लम आती है, इसमें प्रॉब्लम क्या आती है, इसमें प्रॉब्लम ही आती है, कि अगर सामने वाले व्यक्ति को आपकी वस्तु की अवशक्ता नहीं है, तो वो आपसे वैपार नहीं करेगा, इसलिए अवशक्ता के अनुसार किसान वैपारी दोनों ए यदि एक निश्चित मात्रा में अनाज के बदले में निश्चित मात्रा में कपड़ा दिया जाएगा ऐसा नहीं है कि आपने अनाज दिया तो आप पूरी के पूरी के प्थानी लेकर चले जाओगे कपड़े के तो इसके अंदर क्या है कि अनाज के बदले में आमें कपड़ दिया जा रहा है तो उतना अनाज के according उतना ही कपड़ा में मिलेगा जो उसके समतुल्ले या उसके मज़्दूरी के इकवलो हम ये भी कह सकते हैं ठीक है अते किसी वस्तू का मूले उसमें लगाए गए शिरम के अधार पर ही निश्चित होता यानि फॉर इग्जाम्पल कि भई अनाज की कीमत है कैसे थे होगी जितना कपड़े के होगी जिसे साफ से अनाज देंगे मुझे साफ से में कपड़े भी मिलेंगे अगर अनाज की कीमत अधिक है और कपड़े की कम है तो कपड़ा कम मिलेगा हमें तो यह आपको बाते ध्यान रखने है यहां पर साथी किन्तु कोई भी एक पूंजी पती है शर्मिक उतना ही परिश्रम देता है जितना चाहे वो जीवनत रहे अपने पेट बढ़ सके यानि इसके साल साथ इसमें एक्षेंज वेल्यू भी दूसरे सितना ही करते हैं जिससे उ जिसे हम अतरिक्त मूल्य सरप्लस वैल्यू कहते हैं इसके बारे में क्या है आपको पता चल गया भी जगा पर कि नॉर्मली कालमाक्जी ने बहुत बहुत चीज़े भी आपको लिखना बहुत इंपोर्टन्ट है यहां पर हम बात करेंगे कालमाक्स के अनुसार कालमाक्जी है होगी कि कोई वस्तू है उस पे किस हिसाप से श्रम लगाया गया है लेकिन बाजार में वे वस्तू उचे दाम पर बेची जाते यह से एक्जामपल हम लेंगे साइकल का साइकल का है कि हमने देखा कोई दो दिन में एक मजदूर जो है दो दिन में एक साइकल बनाता है तो तो उसे एक दिन के हिसाब से अगर 500 रुपे दिये जाते हैं तो दो दिन में उसको कितने रुपे दिये जाएंगे, उस मज़ूर को 1000 रुपे दिये जाएंगे, ठीक है, साथी साथ रो मटेरियल अगर हम देखें, तो उसमें रो मटेरियल लग दिया होगा 2000 रुपे का, अब वहाँ पर फैक्टरी का मालिक cycle को पुरा असेंबल करवा रहा है बनवा रहा है तो भाई उसने पुरा इंफरस्ट्रक्शर खर्च किया उसके लिए भी 2000 रुपे हम कर्च कर देते हैं बिजली पानी यह वो ठीक है सारी व्यवस्ताओं के लिए ट्रांस्पोर्ट में भी हमने 1000 रुपे खर्च कर दिये तो टोटल 2000 4000 5000 6000 6000 लेकिन cycle अगर बेसिकली हम मार्केट में जाते हैं तो हमें कम से कम 10,000 तक की हमें cycle मिलती है तो यह जो हमने देखा कि भई मजदूरी से लेकर कच्छा माल से लेकर एक चीज 6000 में हमारी हो गई लेकिन य यह 4000 रुपे किसको मिलेंगे मजदूर को मिलेंगे नहीं मिलेंगे क्यों नहीं मिलेंगे यह से सिर्फ पर सिर्फ मालिक हडप लेता है तो कालमाक्स का यह ही कहना है कि यह जो अधिशेश हुआ है 4000 रुपे का तो यह किसको जाता है यह जाता है पूंजी पतियों को या तो पीपर के मालिक को मिलेगा या फिन स्पेक्टरी के मालिक को मिलेगा मजदूर को नहीं मिलेगा बलकि इसमें पूरी की पूरी साइकल बनाने में मेहनत किसकी लगी मजदूर की लगी और उसको ही यह चीजें नहीं मिलेगी तो यही क्या है अतिरिक्त मूल्य का सिद्धान्त है है इसे ही हम क्या बोलते हैं सर प्लस वैल्यू का सिद्धान्त कहते हैं तो यही पूरा कपूरा यह है आशा करता हूं आपको यह समझ माया होगा अब अब जरा एक एक लाइन में मैं आपको अच्छी तरीगे समझा देता हूं कि माक्स की अनुसार परते हैं कि वस्तू का मूल यह अत्रिक्त पूंजी होती है वो सारा का सारा पूंजी पती की जेब में चला जाता है पूंजी पती द्वारा बिना श्रम के ही अत्रिक्त इंकम उसकी जेब में चला जाता है तो माक्स का कहना है माक्स का कहना है कि अत्रिक्त मूले उन दो मूले का अंतर है यानि हमने दे का कि 6000 रुपे लगबाग खर्च हो रहे एक साइकल के अंदर लेकिन उसाइकल बेची कितने में जारी है हमारे दस जार में बेच जारी तो इन दोनों का जो डिफ्रेंस निकल के आ करता है 4000 का यह है एकस्ट्रा इंक्ब तो यह जो अत्रिक टमल्य उन दो छो चीजों का अंतर इस पयादा करता है और वास्तव में पाता नहीं है ठ्कुह पाता है मालिक भाल्स यादि पूंजिपती पाथा यह वह मूलिए जिसे पूंज प्राप्त करता है अभी जैसे सर्मिकों के कारण ही प्राप्त करता है और जिसके लिए सर्मिकों को कुछ प्राप्त नहीं होता हुने बस बदले में क्या मिलता है दस्यार की साइकल बनाने में सिर्फ एक दिन के 500 रुपे मिलते हैं तो हमने क्या पाया हमने पाया कि यही एक्स दूरता है मैक्सी का कहना है तिरिक्त वैल्यों क्या होता है कि यह तोल टैक्स या फिर कह सकता है कि मैंने इतना बड़ा पूझ की पति एक पैन बनाने के लिए 10 उर्फे में खरीता है पैन क्या करता है अब आप देखो कि कोई पंजी पती पैन बनाने की समागरी 10 उर्फे में खरीदी और उसे बनाने वाले मज़दूर को तेन रुपे देता है तोटल कितना रुपे कर्च हो गए 30 रुप्य हो गये लेकिन मार्केट में ये 200 रुप्य में बिखता है ये 7 रुप्य जो जो यह गीन कर रहा है यही surplus value है माक्स के अनुसार यह अत्तरीक्त मुले किसको मिलना चीए श्रमिको को मिलना चीए किन्तु पूंजी पती उसमें श्रम की चोरी करता है और उसे ही इस पूरे के पूरे श्रम का लाब भी मिलता है साथी साथ आपको यह दियान रखना है यह चो पूंजी निर्मान करते हैं इसी से पैसे कमाता रहता है कमाता रहता है कमाता रहता है और एक छोटा सा व्यापारी आगे चलके बहुत बढ़ा उद्योग पती भी बन जाता है चीक है तो यही इसके अंदर बताये गया है उत्पादन की वृद्धि के साथ साथ अत्रीक्त इसके अलावा जो अत्रीक्त मुल्य उसको भी बढ़ाता रहता है इसके अंदर आपको यह भी ध्यान रखना है कि पूंजी पती का लक्षे अपने धन का निरंतरन वृद्धि करना होता है जो भी पूंजी पती व्यक्ति होता है जो भी प्रिका मालिक होता है अमीर वर्ग ह अपने आपने पूंजी में आपने आपको अमीर कर ना और अधिक परिश्रम पाने के लिए अब क्या यहां पर क्या करता है, मज़ूर क्या करेगा बिचारा, अब अधिक पैसे कमाने के लिए मज़ूर संगठन मनाता है, मज़ूर संगठन का निर्मान करता है, और अवशक्ता पढ़ने पर नरतालू का सहाड़ा लेता है, लेकिन पूंजी पती क्या करते हैं, पूंज पूरी व्यवस्ता चलती रहेगी इसी तरीके से आज की जो यह स्लाइट थी वह यहीं समापत होती है आशा करते हैं आपको यह बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा कि बही कालमाक जी का जो अतरिक्त मुल्य का सिध्धान्त क्या था क्या नहीं था अगर आपको इ इसक्रिप्शिन बॉक्स में मैंने आपको कुछ अपने शोशल मीडिया की अकाउंट के लिंक दियें जहां पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं वहां से भी आपको मेरी वीडियो का अपडेट का लें कि या फिर अपडेट की जानकारी मिलती रहेगी तो चले गाइस मिलते हम आपस अपने अगली वीडियो में जय हिन जय बार्ग